हाय एवरीवन, कैसे हो बच्चे लोग यार? सब सही अच्छे तरीके से चल रहा है यार। मेरा नाम है राहुल जायसवाल एंड आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल JR Juniors में। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि JR Juniors जो कि जे आर ट्यूटोरियल्स का ही एक हिस्सा है, जे आर ट्यूटोरियल्स पे हम लगभग सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ाते हैं। जो बच्चों को पता है बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिनको नहीं पता मैं बता दूं, लगभग वन मिलियन के करीब वहां पे सब्सक्राइबर्स है। बहुत सारे महाराष्ट्र के बच्चे, लाखों बच्चे वहां से हमसे पढ़ते हैं। लोग जो बच्चा छठवीं में है, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में है, वो हमसे पढ़ता है और बहुत ही अच्छे अच्छे मार्क्स उन्होंने निकाले हैं। पिछले दो तीन साल से हम वहां पे पढ़ा रहे कंटिन्यूअसली और लाखों बच्चों का भला हुआ है। लेकिन हमने डिसाइड किया है कि अब जो छोटे बच्चे हैं वो भी अब पढ़ाई से दूर नहीं रहेंगे, वो भी अब quality education, conceptual knowledge clear करेंगे। और इसीलिए हमने इस चैनल JR Juniors को बनाया है, जो जूनियर्स के लिए है, यानी बच्चों के लिए वन से लेकर फिफ्थ तक के वीडियोस हम डालेंगे। तो हमने फिफ्थ स्टैंडर्ड का वीडियो स्टार्ट कर दिया था बनाना, ऑलरेडी दो लेक्चर हमने बनाए हैं। आज हमारा जो फिफ्थ स्टैंडर्ड का जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है, मैथ्स जो होता है, उसका हमारा जो एक चैप्टर है, chapter number eight multiple and factors, इसका आज तीसरा लेक्चर है और इसमें हम प्रैक्टिस सेट यानी प्रॉब्लम सेट थर्टी फोर कराएंगे। अब ये जो प्रॉब्लम सेट नंबर थर्टी फोर है, इसमें दो टॉपिक हमें पढ़ना है। क्या? सबसे पहले है प्राइम नंबर, दूसरा है कंपोजिट नंबर। तो ये प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है, ये सभी चीज डिस्कस करेंगे। इसका फॉर्मूलेस कैसे होते हैं, क्या कैसे याद रखना, ये हम लोग पढ़ेंगे। और साथ ही में प्रॉब्लम सेट जो थर्टी फोर है, इसके जितने भी क्वेश्चन है वो हम लोग कराएंगे। ठीक है, तो आप लोग बस कुर्सी की पेटी बांध लो अच्छी तरीके से और एक जगह बैठ जाओ अपना फोन लेके, या फिर आप अगर आप लैपटॉप कंप्यूटर में देख रहे हो तो बैठ जाओ और ये वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना। बस आपसे एक चीज का रिक्वेस्ट है कि आप लोग ये जो वीडियो देख रहे हो ना, आप लोग के लिए ही किया जा रहा है, मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं, एक्स्ट्रा मेहनत कर रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे जब वीडियोस देखते हो तो स्टार्टिंग से एंड तक देखो। दूसरा, आप वीडियो को जरूर से लाइक करो, क्योंकि लाइक जब करते हो तो मोटिवेशन मिलता है। और तीसरा, आप ये कर सकते हो कि वीडियोस को शेयर कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। ठीक है, चलो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि ये कंपोजिट नंबर होता क्या है। सॉरी, सबसे पहले प्राइम नंबर पढ़ेंगे। देखो प्राइम नंबर क्या होता है, कोई भी एक नंबर, ठीक है, कोई भी एक नंबर, ठीक है, having factors only one and itself, यानी कि कोई भी एक ऐसा नंबर जिसके जो फैक्टर्स आएंगे, यानी जिसका जो मल्टीपल्स आएगा वो सिर्फ वन हो या फिर वो खुद एक नंबर हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे समझते हैं कि मैंने ले लिया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर एक नंबर है। अब ट्वेंटी फोर के मैं फैक्टर्स निकालूंगा तो वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, फोर के टेबल में आता है, सिक्स के टेबल में आता है, एट के टेबल में आता है, ट्वेल्व के में आता है और खुद के टेबल में ट्वेंटी फोर के टेबल में आएगा। तो इतने सारे नंबर, इतने सारे नंबर के टेबल में ट्वेंटी फोर नंबर आता है। तो हमारा डेफिनेशन क्या बोलता है प्राइम नंबर का, कि एक ऐसा नंबर जो सिर्फ खुद के टेबल में आएगा और किसी और के टेबल में नहीं आएगा, मतलब सिर्फ खुद के टेबल में आ रहा है और वन के टेबल में आएगा और किसी के टेबल में नहीं आएगा। मतलब मेरा ट्वेंटी फोर यहां पे प्राइम नंबर नहीं होगा, क्योंकि प्राइम नंबर तो कितने सारे नंबर में आ रहा है, कितने सारे टेबल में आ रहा है। अब लेट सपोज कोई एक नंबर ले लेता हूं मैं, लेट सपोज लेता हूं मैं सेवनटीन। अब सेवनटीन यहां पे आप देखोगे तो सेवनटीन एक ऐसा नंबर है जो वन के टेबल में आएगा। फिर आप सोचो और किसके टेबल में आता है क्या, टू के टेबल में नहीं आता सेवनटीन, थ्री के टेबल में सेवनटीन नहीं आता, फोर फाइव सिक्स सेवन कुछ भी करके देख लो, सेवनटीन किसी के टेबल में नहीं आता है, सिर्फ आएगा वन और सेवनटीन के टेबल में। वन सेवन जा वन सेवनटीन जा सेवनटीन और सेवनटीन वन जा सेवनटीन। तो यानी कि सिर्फ दो ही ऐसे नंबर है जो इस जो नंबर है ये इस टेबल में आते हैं। तो अगर ऐसा होता है कि कोई भी नंबर जो सिर्फ वन के टेबल में आए और खुद के टेबल में आए, जो नंबर दिया है उसी के टेबल में आए, तो वो नंबर क्या कहलाएगा? प्राइम नंबर कहलाएगा। समझ में आ गया दोस्तों, वो नंबर क्या कहलाएगा? प्राइम नंबर। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो नंबर 17 है ये एक प्राइम नंबर है। तो ऐसे बहुत सारे प्राइम नंबर होते हैं, स्टार्टिंग से करेंगे तो सबसे पहले टू होता है प्राइम नंबर, उसके बाद थ्री प्राइम नंबर है, फाइव प्राइम नंबर है, सेवन है, इलेवन है, थर्टीन है, सेवनटीन है, ठीक है ना। उसके बाद देखोगे तो नाइनटीन है, ट्वेंटी थ्री प्राइम नंबर होता है, उसके बाद ट्वेंटी नाइन प्राइम नंबर होता है। तो ऐसे कितने सारे नंबर आप वन से लेके काउंट करते जाओ, बहुत सारे मिल जाएंगे। तो ये सभी नंबर प्राइम नंबर होते हैं। कौन से नंबर प्राइम नंबर होते हैं? जो सिर्फ खुद के टेबल में और वन के टेबल में आते हैं, याद रखना। ये हो गया पहला टॉपिक। वैसे दूसरा टॉपिक है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर एक ऐसे नंबर होते हैं, ये एक ऐसे नंबर होते हैं having more than two factor, more than two factor, मतलब दो फैक्टर से ज्यादा अगर इसके फैक्टर्स निकल रहे हैं, यानी दो नंबर से ज्यादा के टेबल में अगर कोई नंबर आ रहा है तो वो नंबर कहलाएगा कॉम्पोजिट नंबर। मतलब इन शॉर्ट बोला जाए प्राइम नंबर को छोड़ के जो नंबर होंगे वो कंपोजिट नंबर होंगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे समझते हैं हम लोग कि 12 एक नंबर है। अब 12 किसके किसके टेबल में आता है? वन के टेबल में, टू के टेबल में, थ्री के टेबल में, फोर के टेबल में, सिक्स के टेबल में और खुद के टेबल में, ट्वेल्व के टेबल में। तो इतने सारे नंबर के टेबल में कौन आ रहा है? ट्वेल्व जो है वो आ रहा है। तो यहां पे जो नंबर्स है किसके किसके टेबल में? एक, दो, तीन, चार, छह और बारह, ये सभी के टेबल में। तो ये दो से ज्यादा हुआ ना, ये दो से ज्यादा हुआ, तीन, चार, पांच, छह, छह नंबर के टेबल में आ रहा है ये, one two three four five six, total छह नंबर के टेबल में बारह आता है, ट्वेल्व आता है, मतलब ये दो से ज्यादा हुआ। तो अगर दो फैक्टर से ज्यादा हो रहे हैं तो वो नंबर क्या रहेगा? कंपोजिट नंबर। तो ट्वेल्व मेरा क्या है? Composite number. वैसे समझ लो कोई एक नंबर है सेवन, तो सेवन का फैक्टर निकालो, सिर्फ वन आएगा और सेवन आएगा, तो ये सिर्फ दो ही फैक्टर हुए, लेकिन दो से ज्यादा चाहिए तो ये जो नंबर होगा सेवन, ये कोई कंपोजिट नंबर नहीं होगा, उल्टा ये प्राइम नंबर होगा। समझ में आ रहा है? मतलब दो से ज्यादा है फैक्टर तो वो कंपोजिट नंबर है, लेकिन सिर्फ दो है तो वो रहेगा प्राइम नंबर। समझ में आ गया कंपोजिट नंबर क्या होता है, प्राइम नंबर क्या होता है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा अच्छी तरीके से। आगे बढ़ते हैं, अब सीधा आपको मैं एग्जांपल्स करवाता हूं प्रॉब्लम सेट का। प्रॉब्लम सेट नंबर 34, इसके चार एग्जांपल है, चार से पांच एग्जांपल फटाफट से सॉल्व करेंगे और ये पूरा प्रॉब्लम सेट को खत्म करेंगे। ठीक है, चलो रेडी हो, तैयार हो? आप देखो असली खेल यहां पे शुरू हो रहा है, ध्यान लगा के पढ़ना बच्चों लोग। ठीक है, देखो क्या बोल रहा है पहला question, write all the prime numbers between one से ट्वेंटी। वन से लेकर ट्वेंटी तक जितने भी प्राइम नंबर होते हैं लिख दो। तो जैसे मैंने बोला प्राइम नंबर मतलब क्या होता है कि ऐसे नंबर जो सिर्फ वन के टेबल में आएंगे और खुद के टेबल में आएंगे। तो प्राइम नंबर कभी भी वन नहीं लेते हम लोग, वन जो है ना नहीं लेते, तो क्या लेंगे हम लोग, टू लेते हैं, टू प्राइम नंबर है। उसके बाद थ्री प्राइम नंबर है जो खुद के टेबल में और वन के टेबल में जाएगा। फोर प्राइम नंबर होता है क्या? नहीं, फोर टू के टेबल में जाता है, टू टू जा फोर, तो फोर नहीं ले सकते हम लोग, फोर नहीं लेंगे। फाइव प्राइम नंबर होता है, फिर सेवन प्राइम नंबर होता है, इलेवन प्राइम नंबर होता है, थर्टीन प्राइम नंबर होता है, सेवनटीन प्राइम नंबर होता है, नाइनटीन प्राइम नंबर होता है, उसके बाद ट्वेंटी थ्री होता है। लेकिन हमें वन से ट्वेंटी तक ही चाहिए तो ट्वेंटी थ्री हम लोग नहीं लेंगे।
यहाँ पे स्टॉप कर देना है। तो ये जितने भी नंबर्स हैं ये सभी के सभी प्राइम नंबर है बिटवीन वन से लेके ट्वेंटी। लेकिन वही वन से थर्टी पूछेगा तो और आगे बढ़ जाओ, वन से फोर्टी पूछेगा और आगे बढ़ जाओ, तो इस प्रकार से आपको करना है। समझ में आ गया। दूसरा question, write all the composite numbers between twenty one से फिफ्टी। ट्वेंटी वन से लेके फिफ्टी के बीच में जितने भी कंपोजिट नंबर है वो आपको लिखना है। आप कंपोजिट मतलब जो प्राइम नंबर नहीं होता वो कंपोजिट होता है, ये एक डेफिनेशन है। और दूसरा डेफिनेशन जिसके फैक्टर्स बहुत ज्यादा है, दो से ज्यादा है। तो समझो ट्वेंटी वन से लिखना है ना, तो नेक्स्ट है ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू एक कंपोजिट नंबर है, क्यों? क्योंकि ये टू के टेबल में जाता है, इलेवन के टेबल में भी जाता है, और वन और ट्वेंटी टू के तो जाता है, तो दो से ज्यादा फैक्टर है। उसके बाद ट्वेंटी थ्री आता है, ट्वेंटी थ्री नहीं लिख सकते क्योंकि ये प्राइम नंबर है, तो ट्वेंटी थ्री सिर्फ खुद के टेबल में ही जाता है। उसके बाद ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, ट्वेंटी एट आ जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी नाइन नहीं आएगा क्योंकि ट्वेंटी नाइन एक प्राइम नंबर है, ट्वेंटी नाइन सिर्फ खुद के टेबल में और वन के टेबल में, और किसी के टेबल में नहीं जाता है। उसके बाद थर्टी वन ले लो, थर्टी वन के बाद थर्टी टू आता है, थर्टी नहीं, थर्टी वन सॉरी माफ करना, थर्टी वन नहीं आएगा। उसके बाद ट्वेंटी एट के बाद, ठीक है, ट्वेंटी नाइन प्राइम नंबर होता है, थर्टी आ जाएगा, थर्टी, उसके बाद थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है, थर्टी थ्री आ जाएगा, थर्टी फोर आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा, फिर थर्टी एट आ जाएगा, थर्टी नाइन आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फोर्टी वन प्राइम नंबर है, फोर्टी वन नहीं ले सकते, फोर्टी वन कंपोजिट नहीं है, ठीक है, फोर्टी वन प्राइम है तो फोर्टी वन नहीं आ सकता। फिर फोर्टी टू आ जाएगा, फोर्टी थ्री भी प्राइम है, कंपोजिट नहीं है तो उसको नहीं ले सकते, फोर्टी थ्री नहीं लूंगा, फोर्टी फोर आ जाएगा, फोर्टी फाइव आ जाएगा, फोर्टी सिक्स आ जाएगा, फोर्टी सेवन नहीं लिख सकता क्योंकि फोर्टी सेवन एक प्राइम नंबर है, फोर्टी सेवन सिर्फ खुद के टेबल में और वन के टेबल में जाता है, तो फोर्टी सेवन नहीं लिख सकते, तो फोर्टी सेवन नहीं लिखेंगे तो फोर्टी एट आता है, फोर्टी एट बहुत सारे टेबल में आता है ना, ट्वेल्व के, टू के, थ्री के, फाइव, एट के, सबके टेबल में आता है, और लास्ट में फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन भी सेवन के टेबल में जाता है, तो ये भी एक कंपोजिट हो गया। तो फिफ्टी के पहले लिखना था ना, ट्वेंटी वन से फिफ्टी तक ही लिखना है, तो लिख दिया। इतने सारे नंबर जो है, ये सभी नंबर जो मैंने लिखा है ये ट्वेंटी वन से लेके फिफ्टी के बीच में क्या है, कंपोजिट नंबर से, क्या है, कंपोजिट नंबर। समझ में आ गया कितना इजी एग्जांपल्स होते हैं। आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, circle the prime numbers in the list given below. इसमें से ये जो नंबर्स दिख रहे हैं आपको, ये जो नंबर्स दिख रहे हैं ना, इसमें से जितने भी प्राइम नंबर्स है ना, इसको सर्कल करना है बस, और कुछ नहीं, बहुत सिंपल है। तो प्राइम नंबर जैसे मैंने बोला, प्राइम नंबर मतलब क्या होता है, जो सिर्फ खुद के टेबल में और वन के टेबल में जाता है। तो ट्वेंटी टू ये प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि ये टू के टेबल में जाता है। थर्टी सेवन प्राइम नंबर है तो मैं क्या लिखूंगा, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन को मैंने सर्कल कर दिया क्योंकि ये प्राइम नंबर है। फोर्टी थ्री भी प्राइम नंबर है, सिर्फ खुद के टेबल में और वन के टेबल में जाएगा। फिर देखो फिफ्टी थ्री एक प्राइम नंबर है जो सिर्फ खुद के टेबल में जाता है और वन के टेबल, और किसी टेबल में नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद देखो नाइनटी वन जाएगा क्या किसी टेबल में, नाइनटी वन भी किसी के टेबल में नहीं आता है, तो नाइनटीन, नाइनटी वन लिख दिया, ठीक है, बराबर है ना। नाइनटी वन जाता है क्या, नहीं, थर्टीन के टेबल में जाता है ना, थर्टीन सेवन जा, seven three twenty one, two carry seven ninety one, thirteen के टेबल में जाता है नाइनटी वन, देखो तो नाइनटी वन नहीं ले सकते, गड़बड़ हो रहा था, ठीक है ना, यहाँ पे नाइनटी वन को मत सर्कल करो, तो नाइनटी वन कंपोजिट है। फिफ्टी सेवन, नाइनटीन थ्री फिफ्टी सेवन होता है, तो नाइन फिफ्टी सेवन भी नहीं आएगा। फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन किसी के टेबल में नहीं जाता है, फिर सेवेंटी नाइन किसी के टेबल में नहीं जाता है, बराबर, और नाइनटी सेवन किसी के टेबल में नहीं जाता है, बस यही है। तो ये जितने भी प्राइम नंबर थे हमने क्या कर लिया है, इसको कंप्लीट कर लिया है। तो जो जो प्राइम नंबर्स होते हैं, उसको हमने सर्कल कर दिया और यही आपको पूछा था। कितना सिंपल है, करेक्ट है, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन इस प्रॉब्लम सेट का, which of the following prime numbers are even number, which of the prime numbers are even number, कौन सा ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन है। तो आपने इतने सारे प्राइम नंबर देखे, टू से लेके स्टार्ट होता है प्राइम नंबर, टू होता है, थ्री होता है, फाइव होता है, सेवन होता है, उसके बाद इलेवन होता है, थर्टीन होता है, ठीक है, उसके बाद सेवनटीन होता है, नाइनटीन होता है, ट्वेंटी थ्री होता है, ट्वेंटी नाइन होता है, थर्टी वन होता है, थर्टी सेवन होता है, उसके बाद फोर्टी वन होता है, फोर्टी थ्री होता है, इतना सारे प्राइम नंबर होते हैं ना, आगे बढ़ते जाओ। लेकिन हमें पूछा है कि कौन सा ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन होता है। तो आप जितने भी आप देखोगे यहां से, इवन मतलब क्या होता है, even odd number, even number odd number, even number मतलब टू फोर सिक्स एट जीरो जिसके लास्ट में आता है वो इवन नंबर होता है। और ऑड नंबर मतलब क्या होता है, ऑड नंबर मतलब क्या होता है, जो one three five seven nine जिसके लास्ट में आता है वो ऑड नंबर, ये आपको पता है ना दोस्तों, ठीक है। तो हमें पूछा है कि कौन सा ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन है, तो आप देखोगे सबके लास्ट में three five seven eleven one three seven nine, तो ये जितने भी है ना ये सब के सब ऑड है, लेकिन एकमात्र अकेला बचा है यहां पे टू जो कि एक इवन नंबर है। तो ये इवन भी है प्राइम भी है, तो एकमात्र अकेला इवन प्राइम नंबर जो होगा वो होगा दोस्तों two. Two is the correct answer, correct है, याद रहेगा, सिंपल है। तो इसी के साथ प्रॉब्लम सेट खत्म और इसी के साथ ये लेक्चर यहां पे खत्म होता है, ये वीडियो यहीं पे स्टॉप होता है, लेकिन इसके बाद कंटिन्यूअस लेक्चर वीडियो आएंगे। अभी आप लोग मैथ्स पढ़ रहे हो, वैसे ईवीएस के वीडियो भी आएंगे। तो यार एक रिक्वेस्ट है आप लोग से यार, आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे, जितने भी फ्रेंड्स आपके स्कूल में, आप जहां पे ट्यूशन पढ़ते होंगे वहां पे, उनको एक बार बोलो कि JR JR Junior से, जेआर ट्यूटोरियल पे तो बड़े बच्चों का आता है ना, छठवीं से बारहवीं तक का जो जेआर ट्यूटोरियल मेन चैनल है, लेकिन आप लोग के लिए एक नया चैनल बनाया गया बच्चों के लिए, JR Juniors. देखो कितना बेहतरीन चैनल है, एक नया चैनल आपके लिए ये सिर्फ। तो JR Juniors में ना उनको एक बार बोलो कि यूट्यूब पे जाके JR जूनियर सर्च करे, या फिर उनको ये वीडियो का ना शेयर करो मोबाइल के थ्रू, तो उनको पता चलेगा, वो लोग भी वीडियो देखेंगे यार, उनको भी भला करो, ठीक है। तो शेयर करते रहना। तो आज के लिए इतना ही, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye दोस्तों।